नमस्कार, स्वागत है आप सभी का The Economisst में। तो अभी हम बात करने जा रहे हैं आपके जो बिल्डिंग अपार्टमेंट्स में जो आपका वॉशरूम होता है, ओके, तो जो टॉयलेट सीट होती है, तो क्या उसके रास्ते वायरस जो है ये हमला कर सकता है आपके ऊपर? तो जी हाँ, इसके केसेस पाए गए हैं। तो अभी डिटेल में जानकारी हासिल करते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है इसके बारे में जानना, खासतौर पे जो लोग बिल्डिंग अपार्टमेंट्स में रह रहे हैं। जैसे ये बिल्डिंग्स है ना, तो जो लोग यहाँ पर रह रहे हैं तो उनको सबसे ज़्यादा खतरा जो है ना वो मंडरा रहा है। ओके, तो अभी ये कैसे फैलेगा, किस क्या यहाँ पर रीज़न है, अभी उसी के बारे में चर्चा कर रहे हैं। तो अभी वायरस के बारे में अगर बात करें तो वायरस इस तरीके से उसकी करैक्टरिस्टिक्स बन चुकी है कि हवा में वो ट्रैवल करता है, काफ़ी देर तक रहता है, और जो भी बंदा उस दूषित हवा में सांस लेता है तो उसको कोरोना वायरस जो यहाँ पर होने के चांसेस हो जाते हैं। तो अगर कोई किसी घर में कोई पेशेंट है जिसको कि आइसोलेट किया हुआ है, जो कि कोरोना वायरस से संक्रमण जो कि जिसको हो चुका है, तो अगर दूसरी ओर उसी घर में एक इलेक्ट्रिक चिमनी जो यहाँ पर किचन्स में आमतौर पे लोग इस्तेमाल करते हैं कि जो किचन की जो यहाँ पर धुआं निकलता है वो बाहर निकल जाए, ओके, तो अगर एक ही घर में एक, एक और बंदा आइसोलेट है तो उसी तरीके से अगर चिमनी को ऑन करते हैं ना तो किचन तक वो वायरस जो है पहुंच सकता है। तो इस तरीके से हवा में वो ट्रैवल करता है। तो लेकिन क्या इसका मतलब ये है कि मतलब जो भी अपार्टमेंट्स एक दूसरे के साथ क्लोज है, जो नंबर ऑफ फ्लोर्स बने हुए हैं, ठीक है, तो क्या इस तरीके से एक दूसरे को रिस्क हो सकता है कि वायरस ऐसे फैल जाए, एक दरवाजे से निकले दूसरे दरवाजे तक यहाँ पर पहुंच जाए, अगर एक एक घर में अगर कोई बंदा किसी को आइसोलेट किया हुआ है तो। हालांकि ऐसा कोई न्यूज़ सुनने को नहीं मिली कोई जो वायरस है वो यहाँ पर एक बालकनी से दूसरी बालकनी में जंप कर रहा है, खासतौर पर अगर अपार्टमेंट्स की बात करें। लेकिन यहाँ पर एक रास्ता है जिसके थ्रू जो एक वायरस जो है ना वो आपके घर तक पहुंच कर सकता है, तो वो है आपकी जो टॉयलेट है। ओके, तो ये इसके केसेस पाए गए हैं, covid के रिलेटेड इसके केसेस पाए गए हैं। तो सबसे पहले थोड़ा सा इतिहास देखते हैं इसके बारे में कि कहाँ सबसे पहले ये पाया गया था। तो यहाँ पर बात की जा रही है अमोय गार्डन केस। तो ये केस काफ़ी पुराना है, क्योंकि ये तब का केस है जब कोरोना वायरस पहली बार दुनिया में यहाँ पर दस्तक दी थी। तो ये कोरोना वायरस की अगर बात करें तो ये 2003 में भी आया था, क्योंकि जिस फैमिली से आज वाला कोरोना वायरस बिलोंग करता है उसी फैमिली से ये वाला था 2003 वाला। तो यहाँ पर इसको S A R S family बोलते हैं, ये साइंटिफिक नेम है इस वायरस का। ओके, तो यहाँ पर अमोय गार्डन की बात करें कि 50 स्टोरी एक, ये हाउसिंग कम्प्लेक्स था हांगकांग में। ओके, तो 2003 में सार्स पैंडेमिक फैला तो वो भी चाइना से ही आया था। ओके, तो चाइना के आसपास ही वो रह गया था, वो बाकी देशों में नहीं फैला था उस समय। उस समय डब्ल्यू एच ओ के जो चेयरमैन थे काफ़ी स्ट्रिक्ट थे। ओके, तो उन्होंने काफ़ी फटकार लगाई थी चाइना को, तो समय रहते ये कंट्रोल करके और 800 और 1000 के बीच में इसके केसेस थे, इससे ज़्यादा नहीं बढ़े। लेकिन यहाँ पर जब ये एक फैमिली, एक यहाँ पर जब कॉम्प्लेक्स की बात करें तो वहाँ पर, वहाँ पर एक फैमिली को ये पाया गया। ओके, तो एक फैमिली थी जिसको ये covid वायरस हुआ उस समय, तो यहाँ पर 342 लोग जो थे ना वो बीमार पड़ गए और यहाँ पर 42 लोग जो थे जिनकी मृत्यु भी हो गई।
ओके, तो यहाँ पर साइंटिस्टों ने उस समय कहा कि जो वायरस फैला है ना, तो यहाँ पर जो प्लम्बिंग सिस्टम था उस गार्डन में, उस अपार्टमेंट में, तो उसके चलते ये फैला है। ओके, तो किस तरीके से यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर जो जो एविडेंस निकल कर आए तो उससे पता चला कि 14 मार्च 2003 को एक पेशेंट था covid से पीड़ित, तो वो यहाँ पर एमॉय गार्डन की एक बिल्डिंग है तो यहाँ पर वो गया, तो उसने एक अपार्टमेंट को विजिट किया। ओके, तो यहाँ पर मिडिल फ्लोर था, मतलब जब नंबर ऑफ फ्लोर्स होते तो मिडिल फ्लोर कोई था, वहाँ पर विजिट किया, वहाँ पर टॉयलेट को यूज़ किया और उस बंदे को डायरिया था। ओके, और covid से पीड़ित भी था वो, तो उसने दोबारा उस अपार्टमेंट को विजिट किया 19 मार्च को। ओके, तो इसी इंसिडेंट के बाद यहाँ पर मतलब एक तरीके से धमाका हो गया केसेस का उस कॉम्प्लेक्स में, उस बिल्डिंग ई की अगर बात करें तो यहाँ पर उस समय एक आर्टिकल भी छपा था New England Journal of Medicine. तो यहाँ पर उन्होंने कहा था कि जो 99 यहाँ पर जो 187 जो इनिशियल पेशेंट्स निकले निकले हैं उनमें से जो 99 पेशेंट्स हैं वो यहाँ पर बिल्डिंग ई से निकल कर आ रहे हैं। लेकिन ये इंटरेस्टिंग है कि ज़्यादातर केसेज जो निकल कर आए हैं ना, जो यहाँ पर फर्स्ट पेशेंट हाउस था उससे ऊपर के ही है सभी केसेस। मतलब जहाँ पर एक पेशेंट था उसके जो अबव बिल्डिंग्स है, अबव जो फ्लोर्स है, सॉरी अबव जो फ्लोर्स हैं, तो उसी ऊपर वाले फ्लोर से ही ज़्यादा केसेस निकल कर आए हैं। और इसके अलावा अगर बात करें जो मैनेजमेंट के मेंबर्स से, जो सिक्योरिटी स्टाफ होता है, तो ज़्यादातर वो ग्राउंड फ्लोर पे होता है। ओके, तो वो वो भी यहाँ पर चौबीसों घंटे काम कर रहे थे, लेकिन उनमें से किसी को भी वायरस नहीं हुआ। तो वायरस किसको हुआ? जो सपोज करो जो सबसे नीचे जो बंदा काम कर रहा है तो उसको कुछ नहीं हुआ, लेकिन ये ऊपर वाले जो फ्लोर्स थे ना वो अफेक्ट होने शुरू हो गए। ओके, तो ये रीजन है। तो अभी ऐसा क्यों हुआ, नीचे वाले क्यों नहीं अफेक्टेड हुए? अगर यहाँ पर वो पेशेंट मिडिल वाला कोई किसी अपार्टमेंट में जाके टॉयलेट को यूज कर रहा था, तो अभी इसी बात को समझें। ओके, और आगे यहाँ पर क्या बात करें इसी के रिगार्डिंग, तो यहाँ पर इस नक्शे को देखिए, तो देखिए ये वाला नीचे वाला फ्लोर है। ओके, तो ये कोई covid से यहाँ पर पीड़ित यहाँ पर बंदा है। ओके, तो यहाँ पर क्या हुआ है, जो फ्लश है वो तो यहाँ पर जो सीवेज पाइप है उसके चलते ये नीचे जाएगा, जितने भी नीचे फ्लोर्स हैं। ओके, तो वो नीचे चला जाएगा, लेकिन जो एरोसोल्स हैं, जो इन्फेक्शन है वो हवा में फैलता है। ओके, तो हवा में जो ये एरोसोल्स हैं ये हमेशा ये लाइट वेट होते हैं, ये नीचे की ओर नहीं जाते। जैसे पानी भरा है तो पानी नीचे चला गया, लेकिन एरोसोल्स ये हल्के हैं, ये ऊपर की ओर जाएंगे। और जब ये ऊपर की ओर जाएंगे तो ऊपर ये जो सीवेज पाइप जिस जिस भी यहाँ पर टॉयलेट सीट के साथ कनेक्टेड है ऊपर वाले फ्लोर्स में, तो वहां पर घुसेगा और वहां पर नुकसान करना शुरू कर देगा। तो यहाँ पर जैसे एग्जाम्पल के तौर पर बाथ टब की बात करें कि वहां पर एरोसोल्स पहुंच गए। ओके, तो जो यहाँ पर फ्लोर फ्लोर ड्रेन है तो वहां तक उस रास्ते से भी जो है आपके घर में जो एरोसोल्स है वो एंटर कर सकते हैं, क्योंकि जो फ्लोर ड्रेन होता है तो वो भी सीवेज पाइप के साथ ही उसको कनेक्ट किया होता है। ओके, तो इस तरीके से जो भी चीज़ यहाँ पर सीवेज पाइप के साथ कनेक्टेड है तो वो उसके रास्ते आपके फ्लोर में जो है आ सकता है वायरस। तो इससे यहाँ पर बचने की यहाँ पर चेतावनी है, खासतौर पे वो लोग जो फ्लैट्स में रहते हैं, ओके, जो बिल्डिंग अपार्टमेंट्स में रहते हैं तो उनको खतरा है। ये जो दूसरा संक्रमण जो यहाँ पर फैला हुआ है भारत में, ये जो वेरिएंट है तो बहुत ही घातक है।
ओके, तो अभी ये नए अपने स्वरूप दिखा रहा है तो फ्यूचर में कैसे दिखाएगा कुछ कह नहीं सकते। ओके, तो अभी तो एक यहाँ पर फंजस इसके चलते होना शुरू हो गया है, लोगों को आंखें खराब हो रही हैं, लोगों की स्किन खराब हो रही है। ओके, तो यहाँ पर इसी के चलते आपको सतर्क होना बनता है। ओके, तो सीवेज फ्लो नीचे चला गया और एरोसोल का फ्लो ऊपर चला गया, जिसके चलते नीचे वाले लोग अफेक्ट नहीं होते हैं। इसलिए यहाँ पर जो ग्राउंड फ्लोर के लोग थे, जो मैनेजमेंट की टीम थी, जो सिक्योरिटी स्टाफ था, उसको कुछ नहीं हुआ, लेकिन ऊपर वाले जितने फ्लोर्स थे वो सभी अफेक्टेड हो गए। तो ये एक रीजन है कि जो एरोसोल्स हैं वो हल्के होते हैं और ऊपर की ओर जाते हैं। और अभी बात करते हैं covid और प्लम्बिंग, मतलब अब covid के जो केसेस निकल कर आए अभी उसी के बारे में यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो अभी चाइना में भी कुछ केसेस पाए गए हैं। अभी जो ये रिसेंट जो अभी 2020 में शुरुआती दिनों में जो कोरोना वायरस फैला था, तो चाइना में तो 2019 के एंड में ये फैलना शुरू हो गया था। तो यहाँ पर भी केसेस देखने को मिले हैं, जो ताज़ा मामले हैं उसके रिगार्डिंग बात कर रहे हैं, तो वो भी प्लम्बिंग के साथ ही जुड़े हुए हैं। तो यहाँ पर बात कर रहे हैं, यहाँ पर Jocelyn Kaiser of Science magazine, तो ये एक मैगजीन जिसमें यहाँ पर रिसर्च छपी थी। तो यहाँ ये बात कर रहे हैं about a Guangzhou high rise. Okay, तो यहाँ पर एक अपार्टमेंट, बिल्डिंग अपार्टमेंट है। ओके, तो जहाँ पर एक फैमिली, पांच मेंबर्स की यहाँ पर फैमिली थी जो रह रही थी, फिफ्टींथ फ्लोर में यहाँ पर वो रह रही थी। ओके, तो वो covid के यहाँ पर संक्रमण में आ गई क्योंकि उन्होंने वुहान शहर को विजिट किया था हाल ही में। तो वुहान वही शहर है जहाँ से ये संक्रमण फैलना शुरू हुआ था, जहाँ से ये दुनिया में पूरा वायरस फैला है, तो ये वुहान शहर ही है। ओके, जो इनकी वेट मार्केट थी जहाँ पर जानवरों की सेल होती थी, जो जानवरों को मारकर, ओके, तो एक ही ऊपर एक, मतलब एक ही ट्रॉली में जानवर रखे होते थे, ना वहाँ पर कोई साफ सफाई होती थी। तो यहाँ पर उसी के चलते ये वायरस फैल गया। तो इसी शहर से विजिट कर कर आए थे, तो अपने अपार्टमेंट में रह रहे, तो फिफ्टीन फ्लोर में ये रह रहे थे। लेकिन कुछ दिनों बाद ये पता चलता है कि दो कपल्स हैं जो कि ट्वेंटी फिफ्थ और ट्वेंटी सेवन फ्लोर पर रह रहे हैं। ओके, तो बिल्कुल उसी यहाँ पर जो वो रूम था, वो अपार्टमेंट था, बिल्कुल उसी के अबाव जो ऊपर वाले फ्लोर्स थे ट्वेंटी फिफ्थ और ट्वेंटी सेवन, तो वहां पर जो केसेस निकल कर आ रहे हैं, क्योंकि covid के केसेस वहां पर निकल निकल कर आ रहे हैं। हालांकि वो जो लोग हैं ट्वेंटी फिफ्थ और ट्वेंटी सेवन फ्लोर वाले, तो वो जब जब से लॉकडाउन लगा था चाइना में, तो वो बाहर ही नहीं निकले, तो फिर उनको कैसे होगा अगर वो अपने कमरे में ही बंद थे। तो यहाँ पर ये रीजन इसको यहाँ पर बताया जा रहा है कि प्लम्बिंग यहाँ पर रीजन है। ओके, तो अभी आगे बात कर रहे हैं कि ये जो थ्योरी दी गई इसको साबित करने के लिए यहाँ पर एक एक्सपेरिमेंट करके देखा गया कि क्या सच में ऐसा हो सकता है। तो यहाँ पर जो प्लम्बिंग का क्या रोल है, क्या वो इन्फेक्शन को स्प्रेड कर सकता है। तो फिर जो चाइनीज साइंटिस्ट थे उन्होंने एक ट्रेसर गैस छोड़ी। ओके, तो ट्रेसर गैस छोड़ी, तो यहाँ पर एक गैस जो है ना, मतलब विजुअली यूजली जो है मतलब आप घरों में आपको ये नहीं मिलती, वह ट्रेसर गैस छोड़ी तो इसने क्या किया, फिफ्टीन फ्लोर से यहाँ पर जो भी यहाँ पर ड्रेन पाइप था तो वहाँ से गैस गैस को छोड़ा गया। तो ये पाया गया कि ट्वेंटी फिफ्थ और ट्वेंटी सेवन फ्लोर के यहाँ पर जो अपार्टमेंट के बाथरूम थे तो वहाँ तक ये गैस पहुँच रही है। ओके, तो मतलब कि जो एरोसोल्स जैसे हल्के होते हैं नीचे से ऊपर की ओर जाते हैं तो बिल्कुल ये भी गैस गई, जिससे कि साबित हो गया कि इन्फेक्शन जो है ऊपर की ओर जा रही है और यहाँ पर टॉयलेट्स के चलते ही एक अपार्टमेंट से दूसरे अपार्टमेंट में फैल रही है via bathroom, via your toilet seat. Okay, तो यहाँ पर काफ़ी मतलब चौंकाने वाली स्टडी सामने आई है। तो I hope थोड़ा संभल चलिए जो खास तौर पे जो अपार्टमेंट्स में लोग रह रहे हैं। तो कैसा लगा आपको लेक्चर? लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, शेयर करें इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि कि लोगों को पता चले जो अपार्टमेंट्स वगैरह में रह रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।